हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका आपके YouTube channel TargetwithRamakant में। दोस्तों जीएस में हम लोग आज साइंस स्टार्ट करने चल रहे हैं और साइंस में आपको पता है कि थ्री चैप्टर थ्री टॉपिक्स आपको पढ़ने होते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि साइंस में आपको थ्री पोर्शन पे फोकस करना होता है और थ्री पोर्शन कौन से हैं? फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। और साइंस में जो सबसे पहले हमने स्टार्ट किया हुआ केमिस्ट्री के बारे में। यस, केमिस्ट्री में हम लोग सबसे पहले जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर, that is परमाणु संरचना। तो केमिस्ट्री में जो भी अब तक एग्जाम में क्वेश्चंस आए हैं उनसे रिलेटेड सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे और ना सिर्फ डिस्कस करेंगे बल्कि उसका अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे। इस चैप्टर को मैं एग्जाम में आए हुए जितने भी क्वेश्चन हैं उसी से क्या करूँगा, सॉल्व कराऊंगा और आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से देखते जाइए। और हाँ, अगर आपको क्वेश्चंस आते हैं तो भी आप क्या करिए, अपने आप को इवेल्युएट करिए कि आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। आप ईमानदारी से जितने भी क्वेश्चन हैं मैं सॉल्व करा रहा हूँ, कमेंट में लिखिए, लिख करके बोलिएगा कि आपके कितने नंबर, ईमानदारी से बताइएगा कि कितने क्वेश्चंस आपने अच्छे से अटेम्प्ट किए। हर क्वेश्चंस के लिए मैं आपको एक से दो सेकंड का टाइम दूंगा, या वीडियो आप पॉज कर दीजिएगा और क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिएगा और एक्सप्लेनेशन देखिएगा कि आपका कितना सही हो रहा। तो मुझे पता है कि हो सकता है कि आपको ज़्यादातर इसमें से ऐसे लोग देख रहे हो जिनको ये वीडियोस ऑलरेडी ये क्वेश्चंस पहले से ही पता हो, लेकिन आप इन क्वेश्चंस को देखिए, नई चीज़ें आपको बहुत सारे सीखने को मिलेंगी। तो ओके, तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर यानी कि परमाणु संरचना। तो चलिए, आपका क्वेश्चन नंबर वन है, परमाणु नाभिक के अवयव हैं। ओके, यानी कि परमाणु नाभिक जो भी है उसके अवयव क्या होते हैं। क्या दिया हुआ? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दिया हुआ, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन दिया हुआ, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दिया हुआ, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन दिया हुआ। वीडियो पॉज कर दीजिए और इसका आंसर खुद ब खुद करिए। देख सकते हैं आप कितनी बार एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन और इसी तरह से एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपने कर लिया होगा। अब मैं आपको इसका एक्सप्लेनेशन अच्छे से बताता हूँ। देखिए, बात किया जा रहा है परमाणु की बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है? परमाणु की बात की जा रही है और परमाणु के नाभिक की बात की जा रही है। ओके, परमाणु के नाभिक में के अवयव की बात की जा रही है। तो आप सबसे पहले आप समझिएगा कि कोई भी परमाणु, जो कोई भी परमाणु है उसमें क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। तो सबसे पहले बता दूं मैं, जो परमाणु होते हैं उसमें क्या पाए जाते हैं? नाभिक पाए जाते हैं और नाभिक के चारों तरफ क्या पाए जाते हैं? शेल पाए जाते हैं। ध्यान से सुनिएगा, क्या पाए जाते हैं? शेल पाए जाते हैं। तो आपको मैं बता दूं, परमाणु नाभिक यानी कि बात करते हैं नाभिक इन द सेंस क्या होता है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में क्या पाए जाते हैं मैं आपको बता दूं, न्यूक्लियस में पाए जाते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? किसी भी परमाणु के नाभिक में यानी कि न्यूक्लियस में क्या पाए जाते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। दिमाग में गया? क्या पाए जाते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। और ये जो शेल होते हैं, ये जो नाभिक के चारों तरफ आप शेल देख रहे हैं, इन शेल को, इन शेल में क्या पाए जाते हैं? इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, जो नाभिक के चारों ओर क्या करते रहते हैं? घूमते रहते हैं। याद करेंगे, दिमाग में आ गया। अच्छा, नाभिक के चारों ओर कितने शेल पाए जाते हैं? तो नाभिक के चारों ओर चार सेल पाए जाते हैं। कौन कौन से? के, एल, एम और एन। ओके, अच्छा, सेलों के नंबर्स और ज़्यादा भी हो सकते हैं। अभी मैं सारी चीज़ें आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, तो आपको समझ में आ गया क्या चीज़ें समझ में आ गया। तो अब आपको दो बातें और समझनी है। किसी भी परमाणु में, किसी भी परमाणु में क्या होते हैं? प्रोटॉन होंगे और न्यूट्रॉन होंगे। यानी कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो जगह होगा ये कहाँ पर पाए जाएंगे? ये नाभिक के, नाभिक में पाए जाएंगे। कहाँ पाए जाएंगे? नाभिक में पाए जाएंगे। और नाभिक के चारों तरफ क्या पाए जाएंगे? शेल पाए जाएंगे। और उन शेल में क्या पाए जाएंगे? इलेक्ट्रॉन पाए जाएंगे। अच्छा, अब मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, जो शेल होते हैं नाभिक के चारों ओर जो शेल होते हैं वो कितने हो सकते हैं? के, एल, एम और एन हो सकते हैं, और इससे ज़्यादा भी शेल पाए जाते हैं। अच्छा, इन शेल में क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं। शेल्स में क्या पाए जाते हैं? इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। और किसी भी सेल में जो इलेक्ट्रॉन पाया जाता है वह कितने होते हैं? टू एन स्क्वायर के बराबर होते हैं। कितने होते हैं? टू एन स्क्वायर के बराबर होते हैं। अच्छा, के की जो वैल्यू होती है वन होती है, इसकी कितनी होती है? टू होती है, यह थ्री होता है, और ये क्या होता है? फोर होता है। यह क्या है? एन की वैल्यू है। ओके, अगर के है तो के के लिए एन की वैल्यू कितनी होगी? वन होगी। तो इसमें अगर इलेक्ट्रॉन, अगर इसमें फार्मूले में वैल्यू रखें तो के में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होगी कितनी होगी? टू होगी। और अगर एन में इसकी वैल्यू रखें एल में तो कितनी हो जाएगी? एट हो जाएगी। और इसमें कितनी होगी? एटीन होगी। और इसमें कितनी हो जाएगी? थर्टी टू हो जाएगी। यानी कि अगर मैं बात करूं के शेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे? टू हो जाएंगे। एल सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एटीन होंगे। एम सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? एटीन होंगे। और एन सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? थर्टी टू होंगे। इतनी बातें समझ में आ गई। और ये सभी इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं? याद रखिएगा, ये सभी इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाते हैं? नाभिक के चारों ओर पाए जाते हैं। यस या नो? नाभिक यानी कि न्यूक्लियस के चारों ओर सारे इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। ओके, इतनी बातें दिमाग में रहेंगी। तो ये हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, न्यूक्लियस के जस्ट बगल वाला जो सेल है यह क्या होगा? के, यह होगा एल, और यह होगा एम, और ये वाला होगा एन। ओके, तो आपको ये बातें समझ में आ गई। न्यूक्लियस में क्या पाए जाते हैं? न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। और न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या पाया जाता है? इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? इलेक्ट्रॉन। इतनी बातें। अभी इससे नीचे जितने भी क्वेश्चंस आएंगे मैक्सिमम चीज़ें आपको इसी एक्सप्लेनेशन से सारी बातें समझ में आ जाएंगी। ओके, तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। तो क्या पाया जाता है? परमाणु नाभिक के अवयव हैं, कौन कौन से हैं? तो नाभिक की बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ओके, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या है? सही है। अच्छा, एक बात और समझिएगा, कि जो प्रोटॉन होते हैं ये पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, जो न्यूट्रॉन होते हैं ये कैसे होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये निगेटिवली चार्ज होते हैं। इतनी बातें दिमाग में जा रही हैं। अच्छा, एक चीज़ और समझिएगा, कोई भी जो परमाणु होता है वह कैसा होता है, न्यूट्रल होता है। यानी कि जो परमाणु होते हैं, यानी कि जो एटम्स होते हैं वो कैसे होते हैं, न्यूट्रल होते हैं। कैसे होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, क्योंकि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। याद रखिएगा, किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, निगेटिवली चार्ज, प्रोटॉन क्या होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। यानी कि कह सकते हैं कि परमाणु में माइनस और प्लस की संख्या क्या होती है, बराबर होती है। इसीलिए जो परमाणु होते हैं वो कैसे होते हैं, उदासीन होते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अब यहाँ पर दिया हुआ एक्सप्लेनेशन आप यहाँ से समझ सकते हैं, सारी बातें मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हैं। परमाणु पदार्थ का वह लघुत्तम भाग है जिसमें पदार्थ सभी गुण विद्यमान रहते हैं या रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं, परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकते। परमाणु के केंद्र में, याद रखिएगा केंद्र यानी कि नाभिक, इसी की बात चल रही है, इसकी बात चल रही है। नाभिक में, केंद्र के नाभिक में न्यूक्लियस होता है जिसमें क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन स्थित रहते हैं। प्रोटॉन क्या होता है, याद रखिएगा, प्रोटॉन जो होता है, प्रोटॉन कैसे होते हैं, प्रोटॉन धनावेशित, न्यूट्रॉन उदासीन कण होते हैं। परमाणु में इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक निश्चित कक्षा में क्या करते हैं, कक्षा यानी कि शेल में क्या करते हैं, चक्कर कहते हैं, जिन्हें ऊर्जा स्तर या एनर्जी लेवल कहते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अब उसी एक्सप्लेनेशन से हो जाएगा जो एक्सप्लेनेशन मैंने ऑलरेडी आपको कराए हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ, आणविक संरचना। आणविक संरचना क्या है, एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात चल रही है। यह जो किसी भी परमाणु का आणविक संरचना कैसा होता है, परमाणु में न्यूक्लियस होगा और न्यूक्लियस के चारों ओर क्या पाए जाएंगे, शेल पाए जाएंगे। और शेल में क्या पाए जाते हैं, शेल इन द सेंस कक्षक की बात कर रहा है। और शेल में क्या होते हैं आपको पता है, इलेक्ट्रॉन होते हैं। और न्यूक्लियस में क्या होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। और इनमें क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इतनी बातें। और इसी को बोला जाता है एटॉमिक स्ट्रक्चर यानी कि परमाणु संरचना। अच्छा, याद रखिएगा सभी परमाणुओं की संरचनाएं क्या होती हैं, अलग-अलग ही होती हैं। ओके, तो इतनी बातें समझ में आ गई हैं। अब जरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं। स्टेटमेंट क्या कहता है जरा चेक करिएगा। न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में होते हैं। तो भाई लोग अभी मैंने बताया कि यह है आपका, ये अंदर का भाग है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस में क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। यानी कि यह क्वेश्चन आपका जो पॉइंट नंबर वन है क्या हो गया, गलत हो गया।
इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि न्यूक्लियस में अभी मैंने बताया कि सिर्फ और सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो यानी कि अब आप देखो तो ए और बी दोनों क्या हो गया, गलत हो गया। प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन न्यूक्लियस में होते हैं तथा इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के इर्द गिर्द चक्कर लगाते हैं। तो अभी मैंने बताया न्यूक्लियस में क्या होंगे, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इसके चारों तरफ क्या पाया जाएगा, इलेक्ट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन यही क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं, यानी कि कक्षक जो है, यानी कि शेल जो है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। तो यानी कि अब आप देख सकते हैं यह वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ से देख लीजिए। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, अब आप यहाँ से देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अणु यानी कि एटम का भाग नहीं है, यानी कि किसी भी परमाणु में या एटम में कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं। तो अब ज़रा ध्यान से समझ लीजिए, ये हो गया न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या पाए जाते हैं, शेल पाए जाते हैं। न्यूक्लियस में क्या पाए जाते हैं, तो न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है। यस या नो? न्यूक्लियस में क्या पाया जाता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है। और न्यूक्लियस के चारों क्या तरफ क्या होते हैं, शेल होते हैं, और शेल में क्या पाए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन। तो अब आप देख लो, प्रोटॉन समझ लिया आपने, न्यूट्रॉन समझ लिया आपने, इलेक्ट्रॉन समझ लिया। तो अब आप अगर आप यहाँ से देखें तो किसी भी अणु या एटम का भाग नहीं है, इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, तो कौन सा नहीं होगा, फोटॉन नहीं है। तो यानी कि नहीं है कहा है, याद रखिए, तो कौन सा नहीं है, फोटॉन नहीं है, बाकी सारे हैं, याद रखेंगे। यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, क्वेश्चंस तो आप देख ही रहे हैं, किसी ना किसी एग्जाम में सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। अब यहाँ से अगर आप देखें तो यहाँ से एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन परमाणु के मूल अवयव हैं। ओके, क्या है, मूल अवयव हैं, जबकि फोटॉन ऊर्जा के बंडल यानी कि पैकेट्स होते हैं जो प्रकाश के वेग से चलते हैं। ओके, अच्छा, यहाँ से एक अच्छी चीज़ देख सकते हैं फोटॉन के बारे में, क्या है, सभी प्रकार की विद्युत चुंबकीय किरणों, किरणों का निर्माण इन्हीं मूल कणों से होता है। ओके, अच्छा, नेक्स्ट आते हैं। अब अगला क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा क्या दिया हुआ, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किस में मिलता है। चेक करिएगा क्या बताया गया है, एक ही प्रकार का परमाणु, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से मिलता है, निम्न में से मिलता है, कहाँ से, तो याद रखिएगा खनिज। खनिज में क्या होता है, खनिज यौगिक। याद रखिएगा जो खनिज यौगिक होते हैं इसमें क्या होता है, अलग-अलग प्रकार के एलिमेंट पाए जाते हैं या तत्व पाए जाते हैं। खनिज मिश्रण में भी यही होता है, यानी कि अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन आपका हो जाएगा सी हो जाएगा। ओके, तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। यहाँ आपको मिल जाएगा एक्सप्लेनेशन, क्या दिया हुआ, एक ही प्रकार का परमाणु प्रकृति तत्व क्या होता है, तत्व होते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा दिया हुआ, परमाणवीय नाभिक की खोज किसने की थी? चेक करिएगा, क्या बोला गया, परमाणवीय नाभिक की खोज किसने की थी? तो परमाणवीय नाभिक की खोज किसने की थी इसको देख लीजिएगा। तो अभी मैंने बताया कि परमाणुवीय नाभिक इन द सेंस परमाणु के नाभिक, यानी कि ये जो आपका न्यूक्लियस दिया हुआ है इस पोर्शन की खोज आपको बताया है कि न्यूक्लियस में क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, यही तो मैंने बताया अभी। तो बताया जा रहा है कि उसी परमाणु नाभिक की खोज किसने की थी, तो याद रखिएगा उसकी खोज किसने की थी, रदरफोर्ड ने की थी। किसने की थी? रदरफोर्ड। कब की थी? 1911 ईस्वी में की है। कब की है? 1911 में परमाणु नाभिक की खोज रदरफोर्ड द्वारा की गई है। चलिए आइए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो देखिए एक्सप्लेनेशन क्या कह रहा है, परमाणु के नाभिक की खोज अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने वर्ष 1911 में की हुई है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 6 देखिएगा, एटम में न्यूट्रॉनों की खोज किसने की थी? तो आपको पता है कि एटम में क्या पाए जाते हैं, कोई भी एटम जो है, एटम जो है वह 3 तरह की चीज़ों से मिलकर बना हुआ, तीन तरह की चीज़ों से मिलकर बना हुआ, कौन सा? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ओके, और इन इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की खोज की गई है। तो अगर आप देखें तो ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आप बताइए एटम में न्यूट्रॉनों की खोज किसने की गई है? तो आपको मैं बता दूँ, तो देखिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 6, एटम में न्यूट्रॉनों की खोज किसने की है? तो मैं आपको बता दूँ एटम में न्यूट्रॉनों की खोज किसने की है, देखिए पता इन्होंने लगाया था, बाकी सारी चीज़ें किसने की है, चैडविक ने की है। याद रखिएगा दोनों में बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं। तो आप लोग क्यों कंफ्यूज कर जाते हैं रदरफोर्ड और चैडविक के बारे में, तो यहाँ से चेक कर सकते हैं आप। रदरफोर्ड ने एक परमाणु में न्यूट्रॉन के अस्तित्व, अस्तित्व को प्रस्तावित किया था। ओके, यानी कि इसके बारे में प्रस्ताव पारित किया था, यानी कि लोगों को बताया था। किंतु न्यूट्रॉनों की खोज 1932 में चैडविक ने की थी। उन्होंने पता लगाया कि बेरिलियम यानी कि बीई तथा अन्य परमाणुओं पर यदि तीव्र गति वाले कणों की बम वर्षा की जाए तब उन उसमें से विद्युत उदासीन कण निकलते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, न्यूट्रॉन कहते हैं। ओके, तो अब आप देख सकते हैं दोनों का नाम जुड़ा हुआ है किससे, न्यूट्रॉन से जुड़ा हुआ। ओके, तो अब इसमें कंफ्यूज आप नहीं करेंगे। अस्तित्व का, अस्तित्व को प्रस्तावित किया था किसने, रदरफोर्ड ने, बट खोज किसने की थी, चैडविक ने की थी 1932 में। कंफ्यूज नहीं करेंगे। लेकिन नाभिक की खोज किसने की थी, रदरफोर्ड ने की थी। ये चीज़ आपको दिमाग में होनी चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, देख सकते हैं आप एग्जाम में आया हुआ क्या है, निम्नलिखित में कौन सा एक अणु परमाणविक कण नहीं है। यहाँ पर फोकस जरूर करिएगा, नहीं है कहा जा रहा है। तो अगर आप देखें तो अणु परमाणविक कण नहीं है, तो अगर आप देखें तो न्यूट्रॉन परमाणु का भाग है या अणु का भाग है, प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, तो कौन सा नहीं होगा, ड्यूट्रॉन नहीं होगा। कौन सा नहीं होगा, ड्यूट्रॉन नहीं होगा। तो आइए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं, यहाँ से चेक कर लेते हैं।
अणु परमाणुक प्रारंभिक या सम्मिश्रित परमाणुक होते हैं जो अणु से छोटे होते हैं। अणु परमाणविक कणों में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन शामिल होते हैं। अच्छा, ड्यूट्रॉन एक स्थिर कण है, यानी कि स्टेबल पार्टिकल्स है, जिसमें एक प्रोटॉन तथा एक न्यूट्रॉन होता है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कौन सा? नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ से देख सकते हैं क्या दिया हुआ, निम्न युग्मों में से कौन सा एक कण प्रतिकण युग्म नहीं है? प्रतिकण युग्म नहीं है। चेक करिए अपने आप को, क्या दिया हुआ, इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, फो, फोटॉन और इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और न्यूट्रॉनों। तो आपको मैं बता दूं ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन ए सही होगा इसका, याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण युग्म कौन नहीं है, पॉजिट्रॉन नहीं है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। एंड क्वेश्चन नंबर नाइन में अगर आप देखें तो क्या दिया हुआ, सूची ए दी हुई है, फर्स्ट दी हुई है एंड सूची सेकंड दिया हुआ। इन सूचियों को एक दूसरे से क्या करना है, मिलाना है। तो अगर आप देखें तो सूची, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है और यहाँ पर देखिए ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ए बी सी और डी दिया हुआ। और क्वेश्चन कहाँ पूछा गया आप यहाँ से देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या करना, सूची ए को सूची बी से मिलाना है। तो अगर आप देखें तो यहाँ से अगर आप देखें तो क्या दिया हुआ, शून्य द्रव्यमान होता है किसका, तो मैं बता दूं शून्य द्रव्यमान किसका होता है, यानी कि जीरो मास किसका होता है, जीरो मास होता है न्यूट्रॉनों का। किसका होता है, न्यूट्रॉनों का होता है, यानी कि ए का बी, यानी कि ए का दो। अब आप देखें यहाँ पर ऑप्शन में अगर आप देखें तो ए का दो यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो अभी या तो ए हो सकता है या तो सी हो सकता है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, तो आगे देखें क्या दिया हुआ है, आंशिक आवेश होता है। तो अब ध्यान से देखिएगा, आंशिक आवेश किस पे होता है, अच्छा ए का कितना हो गया, दो हो गया है। आंशिक आवेश होता है किस पर, तो मैं बता दूं आंशिक आवेश जो होता है यह किस पे होता है, क्वार्क पे होता है, यानी कि इसके लिए हो जाएगा थ्री। ओके, तो यह क्या हो जाएगा आपका थ्री हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट, पूर्णांक प्रकरण। अच्छा यहाँ से चेक कर लें तो ए का, ए का हो गया दो और बी का हो गया थ्री। ओके, तो यानी कि हो गया ए का दो और बी का थ्री। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर भी देखो सात चल रहा है, टू और थ्री यहाँ भी चल रहा है। ओके, यानी कि ए और बी, ए और सी दोनों हो सकता है, बट अभी भी क्लियर नहीं है। तो अब आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला सी जो है आपका क्या दिया हुआ, आंशिक प्रचक्रण यानी कि फ्रैक्शनल स्पिन होता है किसका, तो याद रखिएगा फंक्शनल स्पिन किसका होता है, पॉजिट्रॉन का होता है। किसका होता है, पॉजिट्रॉन का होता है। तो अगर आप देखें तो ए का है दो, बी का है तीन और सी का है एक और डी का फिर एक ही बचा है जो क्या हो जाएगा फोर, यानी कि टू थ्री वन और फोर जहाँ पर मिलेगा वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी कि टू थ्री वन और फोर मिला, यानी कि पहला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो आइए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं।
यहाँ से देखिए एक्सप्लेनेशन चेक कर सकते हैं आप। पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन क्या होता है? एक धनावेशित मूलकण है जिसका द्रव्यमान एवं आवेश इलेक्ट्रॉनों के बराबर होता है, इसलिए इसे इलेक्ट्रॉन का विरोधी कण यानी कि एंटी पार्टिकल्स कहते हैं। इसका प्रचक्रण यानी कि स्पिन कितना होता है? हाफ होता है, यानी कि वन बाई टू होता है। न्यूट्रॉनों की बात करें, ये द्रव्यमान तथा आवेश रहित मूलकण है। इसकी खोज किसने की थी? पॉली ने की थी। याद रखिएगा ये क्वेश्चन अपने आप में, ये जो वर्ड है अपने आप में क्या हो सकता है, एक पॉइंट, एक क्वेश्चन बन सकता है कि न्यूट्रॉनों की खोज किसने की है। तो आप बता सकते हैं कि न्यूट्रॉनों की खोज किसने की है, तो न्यूट्रॉनों की खोज पाउली ने की है। दिमाग में गया, न्यूट्रॉनों की खोज किसने की है? पाउली ने की है। चलिए अगला क्वेश्चन देख चेक करते हैं, अगला एक्सप्लेनेशन चेक करते हैं। क्वार्क क्या है? क्वार्क पदार्थ का मूल कण है जिससे अधिकांश पदार्थ बने हैं। क्वार्क मिलकर हैड्रॉन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? हैड्रॉन बनाते हैं। क्वार्क मिलकर क्या बनाते हैं? हैड्रॉन बनाते हैं। क्वार्क का आंशिक आवेश यानी कि मूल कण कितना होता है? माइनस वन बाई थ्री होता है या प्लस टू बाई थ्री होता है। ओके, फोनान क्या होता है? यहां से चेक करिए। फोनान, फोनान ध्वनि के लघुत्तम कण है। ध्यान से देखिएगा, कंफ्यूज तो नहीं करेंगे। फोनान, फोनान क्या है? फोनान ध्वनि के लघुत्तम कण हैं। दृढ़ क्रिस्टल विमान के कंपन में फोनान को पाया जाता है। ओके, इतनी चीजें समझ में आई हैं। तो फोनान क्या है? लघुत्तम क्या है? कण है। और किसका कण है? याद रखिएगा ध्वनि का। फोनान ध्वनि के लघुत्तम कण हैं, ये बात आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में देखिएगा क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में आप देखें, अल्फा कण के दो धन आवेश होते हैं, इसका द्रव्यमान लगभग बराबर होता है किसके? अच्छा, अल्फा कण के बारे में बता दें, ये रहा आपका अल्फा कण, इसका एटॉमिक नंबर टू हो गया और द्रव्यमान क्या हो गया इसका, कितना हो गया? फोर हो गया। यह बराबर होता है किसके, मैं आपको बता दूं, हीलियम के। अब हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? टू, और इसका भी द्रव्यमान कितना होता है? फोर। यानी कि जो अल्फा कण होते हैं यह बराबर होते हैं किसके? हीलियम के। यानी कि अल्फा कण का द्रव्यमान बराबर होता है हीलियम के और एटॉमिक नंबर बराबर होता है किसके? हीलियम के। तो अब आप यहाँ चेक कर सकते हैं क्या हो जाएगा, अल्फा कण के दो धन आवेश हैं, इसका द्रव्यमान लगभग बराबर होता है हीलियम के एक परमाणु के नाभिक के। ओके, कोई कंफ्यूजन? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उससे पहले एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो एक्सप्लेनेशन आप यहाँ से चेक कर सकते हैं क्या दिया हुआ। एक्सप्लेनेशन यहाँ दिया हुआ, अल्फा कण हीलियम नाभिक के समान दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन मिलकर बने होते हैं। ये द्विआवेशयुक्त हीलियम आयन होते हैं। इनका द्रव्यमान हीलियम नाभिक के द्रव्यमान के बराबर होता है। इनकी मात्रा हाइड्रोजन परमाणु की मात्रा के चार गुना होती है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से आप आसानी से कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ, तो अपने आप को चेक करिए कि आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हीलियम के नाभिक में होता है, तो अभी मैंने बताया हीलियम के नाभिक की बात चल रही है। अच्छा, नाभिक में क्या पाए जाते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। अभी एक कॉन्सेप्ट थोड़ा और समझिएगा जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ये देखिए, मैंने बताया हीलियम, क्या लिया मैंने? हीलियम। अच्छा, हीलियम का एटॉमिक नंबर टू होता है और इसका एटॉमिक मास की बात करें यानी कि परमाणु भार जो होता है कितना होता है? फोर होता है। तो अब इन्होंने क्या पूछा, जरा ध्यान से समझिएगा। तो अब आप यहाँ से देखिएगा, यह जो दिया हुआ है, यह जो नीचे दिया होता है इसको रिप्रेजेंट किया जाता है जेड से। किससे किया जाता है? जेड से किया जाता है। ओके, अच्छा, जो जेड होता है वो बराबर होता है किसके? पी के होता है और बराबर होता है ई के। यानी कि कह सकते हैं कि हीलियम में प्रोटॉनों की संख्या कितनी है? टू है, और न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी कितनी दी है? टू, क्योंकि जो यह यह है टू, यह क्या है? जेड है, और जेड की वैल्यू पी और ई के बराबर होती है। यानी कि ये बात समझ में आ गया। अच्छा, ये चीज़ देखिएगा, जो ऊपर दिया हुआ है इसको बोलते हैं ए, यानी कि इसको बोलते हैं एटॉमिक भार या परमाणु भार बोला जा सकता है, या द्रव्यमान द्रव्यमान संख्या बोली जाती है। ओके, अच्छा, यह जो वैल्यू होती है बराबर होती है किसके, याद रखिएगा A is equal to P plus N के बराबर होती है। ओके, और यहाँ पर पूछा क्या गया है? नाभिक में पूछा गया है, हीलियम के नाभिक में होते हैं, क्या होते हैं? तो आपको बता दूं मैं, ध्यान से देखिएगा। तो अब ए की वैल्यू कितनी दी है? फोर दी हुई है, और पी की वैल्यू कितनी दी है? टू दी है। तो एन की वैल्यू की बात करते हैं, तो अब आप देखो तो एन की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी बताइए फिर से, जब इसको इधर लेके जाएंगे माइनस हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो अब आप चेक कर सकते हैं क्या, यहाँ से आप देखें तो यहाँ से अगर आप देखें तो P की वैल्यू कितनी है? P कितना हो गया? टू हो गया। E भी कितना हो गया? टू हो गया। A कितना हो गया? टू हो गया। और N कितना हो गया? टू हो गया। तो अब आप यहाँ से समझ सकते हैं, क्या समझ सकते हैं, यहाँ से देखिएगा, हीलियम के नाभिक में होते हैं क्या? केवल एक प्रोटॉन। तो अभी मैंने बताया कि हीलियम के नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या कितनी है? टू है। दो प्रोटॉन, सही है, दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन, ओके, एक प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन। तो अभी अभी आपने देखा है कि हीलियम के नाभिक की बात करते हैं तो नाभिक में क्या पाए जाते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों पाए जाते हैं। तो दो प्रोटॉन तो इन्होंने सही लिखा है, लेकिन नाभिक में सिर्फ और सिर्फ प्रोटॉन नहीं पाए जाते हैं, नाभिक में न्यूट्रॉन भी पाए जाते हैं। तो और अभी आपने निकाला कि नाभिक में प्रोटॉन कितने? टू, इलेक्ट्रॉन कितने? टू, और जेड कितने? टू, यस है नो। और ए कितना होता है? टू होता है, और न्यूट्रॉन भी कितने होते हैं? टू होते हैं। तो इस हिसाब से ऑप्शन कौन सा हो जाएगा?
टू सही हो जाएगा। ओके, यानी कि बी वाला ऑप्शन, सॉरी सी वाला ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, यानी कि नाभिक में दो प्रोटॉन एवं दो न्यूट्रॉन होते हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। उससे पहले एक्सप्लेनेशन आप एक बार देख लीजिएगा। चलिए, तो मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं, तो एक्सप्लेनेशन की ऑलरेडी कोई ज़रूरत नहीं है। अब अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ और एग्जाम में आए हो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। क्या दिया हुआ, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? चेक करिएगा, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो अल्फा कण नहीं, उसके बाद अल्फा किरण, अल्फा कण, गामा नहीं, कौन सा हो जाएगा? बीटा कण हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बीटा कण। यस, बीटा कण में क्या होता है? ऋणात्मक आवेश होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले यहाँ पर क्या देख लेते हैं, एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो अगर आप देखें तो क्या दिया हुआ, अल्फा किरण अल्फा कणों से बनी होती है जो धनावेशित हीलियम नाभिक होते हैं। बीटा कण ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन एवं गामा किरण अनावेशित। याद रखिएगा गामा किरण जो होती है कैसी होती है, अनावेशित, यानी कि इन पर कोई आवेश नहीं पाया जाता। तो फिर से ध्यान से सुनिएगा, अल्फा किरणें कैसी होती हैं, धनावेशित होती हैं। ओके, बीटा कण कैसे होते हैं, ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन से बने होते हैं, और गामा किरणें कैसी होती हैं, अनावेशित होती हैं। ये भी बात याद रखिएगा। गामा विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं, याद रखेंगे। गामा क्या होती हैं, विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं। तो इस एक्सप्लेनेशन से अलग से ही क्या बन सकता है, क्वेश्चन बन सकता है, तो इसे हल्के में मत लीजिएगा। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से चेक कर सकते हैं क्या दिया हुआ। लेट्स सी, यहाँ से चेक करिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हो सकता है आपको आता है, वीडियो पॉज करिए और इसको खुद सॉल्व करिए। क्या दिया हुआ, परमाणु में कक्ष को यानी कि शेल को भरने का क्रम नियंत्रित होता है। तो ध्यान से समझिएगा, परमाणु में कक्षकों का क्रम भरने का क्रम नियंत्रित होता है। तो याद रखिएगा किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन को भरने के लिए कौन सा क्रम होता है, किसका, आहबाउ सिद्धांत द्वारा, हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता के सिद्धांत द्वारा, हुंड्स के नियम द्वारा, पाउली के अपवर्जन सिद्धांत द्वारा। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर कौन सा होगा, ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो अब आप यहाँ से देखें, आहबाउ का प्रिंसिपल आपको पढ़ाया गया है, जिसमें क्या किए जाते हैं, आपने इलेक्ट्रॉन भरने सीखे होंगे। कैसे सीखे होंगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, इस तरह से याद आया आपको। तो यह है आफबाउ प्रिंसिपल। ओके, और इसी तरह से इलेक्ट्रॉन क्या किए जाते हैं, भरे जाते हैं, और इसी को बोलते हैं आफबाउ प्रिंसिपल। और याद रखिएगा आफबाउ बहुत ज़्यादातर स्टूडेंट को कन्फ्यूजन होता है कि आफबाउ कोई साइंटिस्ट है, ओके, और उन्हीं के नाम पे ये सिद्धांत को दिया गया। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि आफबाउ क्या है, साइंटिस्ट नहीं है। अभी आप नीचे देखिएगा। अच्छा, ये सारी बातें आपको समझ में आ गई हैं। ओके, तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन क्या किए जाते हैं, भरे जाते हैं। अब एक्सप्लेनेशन इसका आप चेक कर लीजिए।
तो देखिए एक्सप्लेनेशन क्या है, आफबाउ की बात कर रहे हैं। आफबाउ एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ है निर्माण। ओके, यह नियम तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने की एक आसान विधि प्रदान करता है। इसके अनुसार इलेक्ट्रॉन सर्वप्रथम निम्न ऊर्जा स्तर, कौन से ऊर्जा स्तर, निम्न ऊर्जा स्तर में जाता है। जब यह ऊर्जा स्तर पूर्ण भर जाता है तब इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा स्तर में क्या होता जाता है। अच्छा, मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने लिया सोडियम, क्या लिया मैंने, सोडियम। एटॉमिक नंबर कितना होता है, इलेवन। अब आप इसमें इलेक्ट्रॉन भरिए तो कैसे भरेंगे, one S two, two S two, two P six, three S one. ये देखिए टोटल कितने हो गए, टोटल अगर आप इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन आप काउंट करेंगे कितने हो जाएंगे, इलेवन हो जाएंगे। तो याद रखिएगा पहले इलेक्ट्रॉन वन में भरा गया है, फिर टू एस टू और इसमें भरा गया, फिर थ्री पे आया। तो इसको बोलते हैं निम्न ऊर्जा स्तर। क्या बोलते हैं इसको, इसको निम्न ऊर्जा स्तर बोलते हैं। और जब निम्न ऊर्जा स्तर में दो इलेक्ट्रॉन हो गया तो आगे नेक्स्ट में भरेंगे, फिर जब बचेगा इलेक्ट्रॉन तो उच्च ऊर्जा स्तर में जाएगा। यानी कि इलेक्ट्रॉन इस तरह से निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर की तरफ बढ़ते हैं। और आफबाउ ने एक चार्ट बनाया है, और आप, अगर आपको याद आ रहा हो तो आपने एक चार्ट पढ़ा हुआ है, इस तरह का पढ़ा होगा, याद आ रहा होगा, one S, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P, four D and four F. और इस तरह से चार्ट बनता है, याद रखिएगा। और इसी चार्ट से क्या किया जाता है, इसको बनाया जाता है। ओके, यह चार्ट ऐसे जाता है, फिर इस तरह से जाता है, आपको दिमाग में बढ़ गया होगा। ओके, तो ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एंड क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। अब इसको थोड़ा समझिएगा। रासायनिक तत्वों के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है। ओके, चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध किससे है? अभिविन्यास से है, आकृति से है, अमापन से है, चक्रण से है। तो फिलहाल आपको सबसे पहले मैं बता दूं क्वांटम संख्या के बारे में। किसके बता दूं? क्वांटम संख्या के बारे में। तो क्वांटम संख्याएं चार तरह की होती हैं, आपको मैं बता दूं। एक होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसे मुख्य क्वांटम संख्या बोलते हैं। दूसरा होता है द्विघंसी क्वांटम संख्या, जिसे एजीमुथल क्वांटम नंबर कहते हैं। अच्छा, जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है उसे स्मॉल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, और यह किसके बारे में बताता है? यह शेल के बारे में, यानी कि कक्ष के आकार के बारे में बताता है। ओके, दिमाग में गया। और एजीमुथल क्वांटम संख्या के बारे में बता दें, यह सबसेल के बारे में बताता है। किसके बारे में? इसको एजीमुथल क्वांटम नंबर को, यानी कि द्विघर्षी क्वांटम संख्या को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एल से रिप्रेजेंट करते हैं। और एक होता है चुंबकीय क्वांटम संख्या जिसे स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, और एक होता है आपका चक्रण क्वांटम संख्या यानी कि स्पिन क्वांटम नंबर जिसे एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। ओके, तो अब आपको समझ में आ गया कि क्वांटम नंबर चार तरह के होते हैं। एक होता है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जिसको मुख्य क्वांटम संख्या बोलेंगे, एजीमुथल क्वांटम नंबर जिसे द्विघर्षी क्वांटम संख्या बोलेंगे, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जिसे चुंबकीय क्वांटम संख्या बोलेंगे, एंड स्पिन क्वांटम नंबर जिसे चक्रण क्वांटम संख्या बोलते हैं। और यह सारे के सारे क्या करते हैं, अलग-अलग चीज़ों के बारे में बताते हैं। जैसे एम वाला किसके बारे में बताता है, अभिविन्यास को बताता है। चक्रण वाला किसे बताता है, स्पिन क्वांटम नंबर चक्रण को बताता है। ओके, तो एक्सप्लेनेशन आप नीचे देखेंगे, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ओके, तो चलिए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो देखिए एक्सप्लेनेशन क्या कहता है, रासायनिक रासायनिक तत्वों के अणुओं के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या, मैंने बताया था, देखिए एम से रिप्रेजेंट किया जाता है, का संबंध इलेक्ट्रॉन कक्षा के अभिविन्यास से है। उसके बाद प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जिसको एन से रिप्रेजेंट किया गया था, कक्ष के आकार और ऊर्जा को बताता है। एजीमुथल क्वांटम नंबर जिसे मैंने बताया था एल से रिप्रेजेंट किया जाता है, कक्ष की त्रिविमीय आकृति या सबसेल के बारे में बताता है। और स्पिन क्वांटम नंबर जिसे एल से रिप्रेजेंट किया जाता है, यह इलेक्ट्रॉनों के चक्रण को बताता है। अच्छा, स्पिन क्वांटम नंबर से रिलेटेड मैं आपको कुछ बातें बता दूं। देखिए सबसे पहले मैं बात बता दूं, किसी भी ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन, किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। याद रखेंगे, किसी भी ऑर्बिटल में, किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इस इलेक्ट्रॉन को बोलते हैं क्लॉकवाइज, और इसके लिए एस की जो वैल्यू होगी क्या होगी, प्लस की हाफ होगी। ओके, और जो इस तरह का इलेक्ट्रॉन बना है इसको बोलेंगे एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन, और इसके लिए स्पिन क्वांटम नंबर यानी कि एस की जो वैल्यू होगी माइनस हाफ होगी। ओके, तो ये बातें आपको समझ में आ गई। तो पहली बात याद रखिएगा कि किसी भी ऑर्बिटल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, टू हो सकते हैं, और दोनों इलेक्ट्रॉन कैसे होंगे, अलग-अलग डायरेक्शन या अलग-अलग स्पिन में होंगे। जो ये इस तरह का इलेक्ट्रॉन होगा उसको बोलेंगे क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन, और इसके लिए एस की वैल्यू क्या होगी, प्लस हाफ। और इस तरह का जो इलेक्ट्रॉन होगा वो कैसा होगा, वह एंटी क्लॉकवाइज होगा, और इसके लिए एस की वैल्यू क्या होगी, माइनस हाफ। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आप चेक करिए क्या दिया हुआ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, जिस तत्व के परमाणु में क्या होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन, दो न्यूट्रॉन तथा दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होगी। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने हीलियम के बारे में पढ़ा था। क्या दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा, प्रोटॉन कितने दिए हुए हैं, टू दिए हुए हैं, न्यूट्रॉन कितने दिए हुए हैं, टू दिए हुए हैं। और ऑब्वियस सी बात है, आपको बताया था मैंने Z is equal to P is equal to E के बारे में। तो जब P कितना दिया हुआ है, टू दिया है, और E भी कितने दिए हैं, टू दिए हुए हैं, तो Z भी कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। अच्छा, इसने क्या पूछा, द्रव्यमान संख्या पूछा है, यानी कि A के बारे में पूछा है। तो A की वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, A की वैल्यू निकालने के लिए P plus N करना पड़ेगा, और P की वैल्यू टू है और N की वैल्यू भी क्या है, टू है, तो A की वैल्यू आपकी आसानी से निकल गई, यानी कि कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। दिमाग में गया कि नहीं गया? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन दिया है, आपको एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी मैंने क्या कर दिया, समझा दिया, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन भी आसान है, यहाँ से चेक कर सकते हैं क्या दिया हुआ है। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, एक तत्व में, एक तत्व में इलेक्ट्रॉनों तथा न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी दी है, एटीन एंड ट्वेंटी दी हुई है। ओके, इस तत्व की द्रव्यमान संख्या आपको निकालनी है। कितना आसान सा क्वेश्चन है, आप चेक करिए क्या दिया हुआ है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो अब ध्यान से देखिएगा, इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी दी है, एटीन दी हुई है। तो अब आप देख लीजिए, जब इलेक्ट्रॉनों की संख्या एटीन दी हुई है तो प्रोटॉनों की संख्या और एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा, यानी कि ई भी एटीन हो जाएगा, पी और जेड भी क्या हो जाएंगे, एटीन हो जाएंगे। चेक करिएगा। अब आगे देखिएगा, न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी दी है, ट्वेंटी दी हुई है। क्या दी हुई है, न्यूट्रॉनों की संख्या ट्वेंटी दी हुई है। द्रव्यमान संख्या आपको क्या करनी है, निकालनी है। तो द्रव्यमान संख्या निकालने के लिए फार्मूला क्या होता है, A is equal to P plus N होता है। क्या होता है, A is equal to P plus N होता है। और P की वैल्यू ऑलरेडी आपकी कितनी दी हुई है, एटीन दी है, कितनी दी है, ट्वेंटी दी हुई है। तो अब अगर आप ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी एट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थर्टी एट हो जाएगा। आप यहाँ से चेक कर लीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ, एक्सप्लेनेशन देखिए, यहाँ पर सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके इन्होंने दिए हुए हैं। एक्सप्लेनेशन आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। एक्सप्लेनेशन इन्होंने बताया है, यहाँ से आप देख लीजिए एट थर्टी एट आया हुआ, ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ से देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, परमाणु जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान। ध्यान से देखिएगा, वे परमाणु जिसमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, क्या कहलाते हैं। ध्यान से देखिएगा, अच्छे क्वेश्चंस हैं, तो चेक करते हैं। तो देखिए आपको देख लीजिए क्या दिया हुआ, परमाणु जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान, प्रोटॉनों की संख्या क्या दी हुई है, समान दी हुई है, परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। अच्छा, यहाँ देखिए न्यूट्रॉनों की संख्या की जगह पे अगर वो चाहते तो द्रव्यमान संख्या भी कह सकते थे, यानी कि परमाणु जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु द्रव्यमान संख्या क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है, होती है, क्या कहलाते हैं। तो याद रखिएगा ऐसे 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 परमाणुओं को क्या बोलते हैं, समस्थानिक, यानी कि आइसोटॉप्स बोला जाता है। फिर से चेक करिएगा, वे परमाणु जिनमें, जिनके एटॉमिक नंबर क्या होते हैं, यानी कि जेड क्या होते हैं, बराबर होते हैं, और तत्व कैसे होते हैं, समान होते हैं। अच्छा, मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे हील, जैसे हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन क्या हो गया, वन हो गया। हाइड्रोजन क्या हो गया, वन एंड टू हो गया। हाइड्रोजन क्या हो गया, वन एंड थ्री हो गया। तो आपको पता है कि जो ऊपर वाले होते हैं ये क्या होते हैं, ए होते हैं, और जो नीचे वाले होते हैं वो क्या होते हैं, जेड होते हैं, यानी कि परमाणु क्रमांक। यानी कि हाइड्रोजन के देखिए ये क्या है, थ्री, थ्री आइसोटॉप्स हैं। हाइड्रोजन के थ्री आइसोटॉप्स होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्राइटीनियम, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पर वन दिया है, यहाँ पर दिया है वन, और यहाँ पर वन दिया हुआ, सब क्या है, बराबर है, सब क्या है, बराबर है। लेकिन जो उनके द्रव्यमान संख्याएँ हैं वो क्या है, भिन्न भिन्न है, यानी कि अलग अलग हैं। ओके, तो ध्यान से समझिएगा, न्यूट्रॉनों की संख्या अलग अलग कहे या द्रव्यमानों की संख्या अलग अलग कहे, दोनों चीज़ें क्या हैं, बराबर हैं, दोनों चीज़ें क्या हैं, सेम है। तो अब आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए, तो याद रखिएगा। अच्छा, तो ये बातें समझ में आ गई आपको। तो ऐसे क्या बोलेंगे, अब यहाँ पर मैं सारी बातें समझा दे रहा हूँ। कोई भी परमाणु में जब एटॉमिक नंबर क्या होगा, जेड क्या होगा, समान होगा, तो उसको आइसोटॉप्स बोलोगे और बोलोगे, और जब एन इक्वल होंगे यानी कि समान होंगे तो आइसोटोन्स बोलोगे। याद रखोगे, ये बातें आप अच्छे से समझ के रखिएगा। चलिए नेक्स्ट मुद्दे की बात करते हैं। देखिए एक्सप्लेनेशन यहाँ दिया हुआ है, सारी बातें मैंने ऑलरेडी आपको समझा दी हैं, तो अगर आप चाहें तो एक्सप्लेनेशन यहाँ से क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी यहाँ पर क्या आ गया, समस्थानिक आ गया। अभी क्या था, समस्थानिक। तो अब आप देख सकते हैं समस्थानिक क्या होते हैं, समस्थानिक होते हैं किसी एक ही तत्व के परमाणु जिनका, अच्छा तत्व क्या होंगे, एक ही होंगे। जैसे अभी हाइड्रोजन के मैंने बताया था, तो हाइड्रोजन क्या था, तीनों हाइड्रोजन ही थे, बट उनमें क्या था, परमाणु जो उनके प्रोटॉन थे यानी कि जो जेड था वह क्या था, बराबर था, लेकिन द्रव्यमान संख्या क्या थी, अलग अलग थी। तो अब आप ऑप्शन में चेक कर सकते हैं क्या है, परमाणु भार समान होता है, सही है, परंतु परमाणु क्रमांक क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है, ये भी गलत है, ठीक है। आगे देखिएगा तो ये गलत हो गया। आगे देखिए परमाणु भार भिन्न होता है पर परंतु परमाणु क्रमांक समान होते हैं। परमाणु क्रमांक तथा परमाणु भार क्या होते हैं, समान होते हैं, कोई नहीं। क्या बोला गया, समस्थानिक बोला गया। क्या बोला गया, समस्थानिक बोला गया। तो याद रखिएगा यहाँ पर क्या बताओगे, परमाणु, परमाणु क्या होते हैं, यहाँ से देखिएगा परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, समान होते हैं। परमाणु भार देखिएगा, यहाँ देखिए परमाणु भार यानी कि एक ही बात की जा रही है, ये क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, परंतु परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, समान होते हैं। यानी कि अब आप देखें तो कौन सा हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। ओके, दिमाग में गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका उसी पे बेस्ड है, तो आप आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं। किसी परमाणु नाभिक, ध्यान से देखिएगा, किसी परमाणु नाभिक का आइसोटॉप वह नाभिक है जिनमें आइसोटॉप, आइसोटॉप्स की बात की जा रही है तो आइसोटॉप्स क्या होते हैं? न्यूट्रॉनों की संख्या वही होती है, गलत बात है, ठीक है, परंतु प्रोटॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, यही क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। बाकी आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ यहाँ पर आप देख लीजिए, तो यहाँ पर अगर आप देखें क्या दिया हुआ, सम न्यूट्रॉनिक। तो अभी मैंने आपको समझाया था कि सम न्यूट्रॉनिक क्या होता है। सम न्यूट्रॉनिक इन द सेंस जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है, समान होती है। और न्यूट्रॉनों की संख्या निकालने के लिए आपको रूल लगाना पड़ेगा कौन सा, N is equal to A minus P का नियम लगाना पड़ेगा, जो रूल है। ये रूल आपको मैंने पहले ही बताया है, ए इज इक्वल टू क्या होता है, पी प्लस एन होता है। तो जब आप उसे चेंज कर दोगे तो N is equal to A minus P हो जाएगा। ओके, तो अब अगर आप देखो तो ऊपर वाली जो वैल्यू होती है वो ए को बताती है और नीचे वाली जो वैल्यू होती है किसको बताती है, जेड को बताती है। तो अगर आप चेक करें यहाँ पर थोड़े भी अगर आपने दिमाग लगाया है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अगर आप देखें तो अगर आप माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर आप पहले वाले को देखें तो अभी क्या देखेंगे, सिक्स माइनस ट्वेल्व हो ही नहीं सकता है, ये तो गलत ही दिया हुआ है। ओके, चेक करते हैं, सब न्यूट्रॉनी निकालना है तो सब न्यूट्रॉनी निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो सिक्स माइनस क्या हो जाएगा, twelve minus six, twelve minus यहाँ से फिर से कर लीजिए, ट्वेल्व माइनस सिक्स कितना हो गया, एट हो गया, यहाँ सेवन आ रहा है, यहाँ एट आ रहा है, यहाँ देखिए सिक्स आ रहा है, यहाँ क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है, और यहाँ भी क्या आ रहा है, यहाँ नाइन आ रहा है। ओके, यहाँ कितना आ रहा है, एट आ रहा है, सेवन आ रहा है, एट आ रहा है। यहाँ पर देखिए कितना आ रहा है, एट आ रहा है, एट आ रहा है, एट आ रहा है, यानी कि डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि माइनस कर दिया आपने तो डी वाला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ओके, इनमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या आ रही है, सेम आ रही है। अगर आप फोर्टीन में से सिक्स घटाओगे कितना बचेगा, एट बचेगा। फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो कितना बचेगा, एट बचेगा। और सिक्सटीन में से एट जाएगा तो कितना बचेगा, एट बचेगा। यानी कि सब में क्या आ रहा है, एट एट आ रहा है, यानी कि न्यूट्रॉनों की संख्या यही हो जाएगी। हालांकि इन्होंने लिखने का तरीका थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला है, क्योंकि याद रखिएगा कि हमेशा जो मास नंबर होता है वह हमेशा ऊपर होता है और एटॉमिक नंबर हमेशा क्या होता है, नीचे होता है। थोड़ा सा कंफ्यूज किया इन्होंने। ओके, अब अगला क्वेश्चन यहाँ से चेक कर लेते हैं। अच्छा देखिए इन्होंने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया हुआ, आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, एक्सप्लेनेशन अच्छे से चेक कर सकते हैं। ओके, तो ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी सॉल्व करा दिया है। आगे देखिएगा, चेक कर लेते हैं ट्वेंटी वन क्या दिया हुआ, रेडियो एक्टिविटी। रेडियो एक्टिविटी मापी जाती किससे, गाइगर काउंटर से मापी जाती है। ओके, किससे नापी जाती है, गाइगर। एक्सप्लेनेशन क्या दिया हुआ, गाइगर काउंटर को गाइगर मुलर काउंटर के नाम से भी जाना जाता है। यह एक प्रकार का कण सूचकांक है जिसका प्रयोग अनियमित विकिरण को मापने में किया जाता है। इस उपकरण के द्वारा नाभिकीय विकिरण के उत्सर्जनों का पता लगाया जाता है। ओके, नेक्स्ट आता तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं, क्या दिया हुआ। रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किया था, वैकुरेल ने किया था, बोर ने किया था और मैडम क्यूरी ने किया था। तो आपको बता दें रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? वैकुरेल ने किया था। किसने किया था? तो ये रहे आपके ये रहे आपके ट्वेंटी टू क्वेश्चंस जो हमने आपको एग्जाम में आए हुए, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस थे, जिनको हमने आपको क्या किया, सॉल्व कराया। और उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। और हाँ, एक्सप्लेनेशन कैसा लगा आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं अगले वीडियो को जल्दी से लेकर के आऊँ। तो उम्मीद करते हैं आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मज़ा आया कि नहीं आया, क्या इसका नेक्स्ट पार्ट आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। ओके, तो चलिए अपना ध्यान रखिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।